तो हलो इणिडिया कैसे हो आप फिर से मेरे एक नए ब्लॉग में आपका स्वागत है है आज फिर से मैं एक नई जगह पे आया ह। एकी बहुत ही पवित्र जगह पे इसे बुलते हैं हम अर्धनारेशवर मंदिर तो ये मंदिर क्या है और इसके बारे में क्या इतियास है ये मैं आपको अभी आगे बताऊंगा तो प्लीज वीडियो पर बने रहिएगा मन को महोकर सफल कामनाव की सिद्धि पूर्थी का स्तल महोगाव का अर्धनारेशवर जोतिरलिंग यह जोतिरलिंग मद्य प्रदेश के चिन्वाडा जिले में स्थीत 15 खेड़ी गाव से 3 किलोमेटर दियू महोगाव एक गाव हैं वहाँ परिहस्ती थे जिसका पौरानिक नाम महतगाव था जिसे आज के दिनों में महोगाव हविली के नाम से जाना जाता है जो यह सामने मैप दिख रहा है इस मैप में पूरा बताया गया है कि यह अर्दनारिश्वर जोतिरलिंग कहाँ पे है बहुत ही सुंदर जगह है यह और बहुत ही रमनिय प्लेस है और यह चिनवाड़ा जिले में आती है यहाँ पर और भी बहुत सी चीज़े है देखने लाए और यह जो शिवलिंग है यह ऐसे जगह में स्तीत है यह भारत के नक्ष में यह आप देखते है तो पहले केदारना साथ है फिर मोहगाव का अर्दनारी श्वर जोतिर लिंग है उसके बाद स्री जंबू के श्वर मंदिल तमिल नाडू उसके बाद है इकामबेश्वर मंदिर तमिल नाडू और उसके बाद है स्री अनुना चले श्वर मंदिर तमिल नाडू और उसके बाद है थिल्लाई नट और एरिया है यह जो सामने देख रहे हैं यहां से अंदर की और इंटरंस करते हैं पहुरानीक आधार यहां कि यह च्छेत्र दंड कारान्य कहलाता है जो की देट गुरु सुंध शुक्राचार्य की कर्म भूमी देट गुरु शुक्राचार्य भगवान बोलेनात के अनन्य भ बट शुक्राचारे ने उनसे ये मागा कि मुझे आपका अर्धनारेश्वर स्वरूप देखना है इसलिए भगवान भोलेनात ने उन्हें अर्धनारेश्वर का रूप दिखाया और यहां पे स्थापित हो गए बहुती पुरातर मंदिर बना हुआ है यह बहुती सुन्दर ह यहां सर्पनदी के किनारे मंदिर बना हुआ है मोगा हविली गाओं में सर्पनदी के किनारे मंदिर बना है यहां पे द्यत्य गुरु शुक्राचारे के अलावी बहुत से संत यहां आए और उन्होंने यहां पे अपना तब किया और उन्होंने उस तब का फल मिला यहां प नंदी जी है और नंदी जी के सामने यहां बहुत ही सुन्दर और अप्रतिम भोले नात की यहां पे शिवलिंग बना हुआ है और यहां पर भगवान ने अर्द नारीश्वर के रूप में दत्यगुरु शंकर अचारे को दर्शन दिये थे जिसमें आधी नारी और आधा पु पूरा पीतल से बनी हुई यह मुर्ति है बहुत बड़ी मुर्ति है और यह जो मंदीर है इसका तेरवी और पंद्रवी शतापती में जिनोधार गोंड राजा और नाकपूर में भोसले सामराज्य था तो उन राजाओं ने इन इस मंदीर का जिनोधार किया था यह जो सामन किस्मत अच्छी कि आज आपको दर्शन हो गया यह बहुत ही सुन्दर मंदीर है यह और यहाँ पर आकर आपको एक अलग सी हनुभूती होती है यह जैसे केदारनाथ आप जाते हैं तो केदारनाथ केदारनाथ के बाद यह मंदीर एकदम सेंटर में पढ़ता है इसके बाद भी दो-तीन मंदीर है जो कोई मैंने आपको स्क्रीन शॉर्ट में दिखाया बहुती मस्त मंदीर है ये तो गाईस ये था महादेव का मंदेर और आपको कैसा लगा प्लीज मुझे कमेंट करके बताईए और कमेंट में हर हर महादेव लिखना मत बुलेगा मिलता हूँ मैं आपको अगले वीडियो में प्लीज वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजेगा थैंक्यू